अगर आप एक बार भी गुजराती शादी में गए होंगे ना तो ये लाइव मोहनथाल ज़रूर आपने खाया होगा। और ये लाइव मोहनथाल गुजरात का बहुत ही फेमस मिठाई है। ये एकदम इजी तरीके से हम घर पे बनाएंगे, बिना तार वाली चाशनी के। एकदम दानेदार मोहनथाल हम घर पे ही इजी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो।
अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल cook with shagun को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए क्या करना है, जो ये लाल बटन है उसको क्लिक करिए, उसके बाजू में जो घंटे का बटन है उसके ऊपर जाके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा, मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँगी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा।
तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है और यहाँ पे एक कप मैंने बेसन लिया है। और ये बेसन आप देख सकते हो थोड़ा सा मोटा वाला बेसन है, ये स्पेशली मोहनथाल के लिए आता है। आप कोई भी प्रोविज़न स्टोर में जाएंगे या फ्लोर फैक्ट्री में जाएंगे तो आपको इजी तरीके से ये मिल जाएगा। तो इसके अंदर मैं डालूंगी डेढ़ बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने घी डाला है। ये घी पिघला हुआ है, आपको मेल्टेड घी ही यूज़ करना है। और उसके अंदर मैं डेढ़ चम्मच बड़े चम्मच में डालूंगी मिल्क डालूंगी। दूध भी आप यहाँ पे रूम टेम्परेचर वाला ही लीजिएगा। बस इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और आपको इसको मिक्स ऐसे करना है, दोनों हाथों से आप इसको मिक्स करना है क्योंकि ये हमें एक समान चाहिए, तो हम दोनों हाथों से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो बस इसी तरह से दोनों हथेलियों की मदद से हम ये जो फ्लोर है हमारा उसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मिक्सचर एकदम थोड़ा सा दानेदार हो जाएगा। तो बस ये प्रोसेस जब आप चाशनी वाला मोहनथाल बनाओ या लाइव मोहनथाल बनाओ, ये दोनों मोहनथाल में ये प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। तो आप इसी तरह से अच्छी तरह से ये मिक्सचर को मिक्स कर लीजिए। से ये देख रहे हो आप, थोड़ा सा दाना दाना वाला हमारा जो बेसन है हो चुका है। तो हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा लाइट प्रेस कर लेंगे और इसको टेन मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। और उसके बाद हमारी जो आगे की प्रोसेस है वो हम स्टार्ट करेंगे। तो दस मिनट के बाद यहाँ पे मैं छन्नी की मदद से हमारा जो ये मिक्सचर था बेसन, उसको मैं अच्छी तरह से इसमें छान लूँगी। तो ये थोड़ा सा मोटा वाला रह चुका है, उसको मिक्सी जार में डाल के एक बार आप चला लीजिए। तो यहाँ पे जो हमारा स्टेप वन था मोहनथाल का वो पूरा हो चुका है। तो आगे हम स्टेप टू में जाएंगे।
तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है और उसमें आधा कप मैंने घी डाला है। जब भी आप एक कप बेसन लो तो उसके सामने आपको आधा कप घी लेना है, ये परफेक्ट मेज़रमेंट है। तो यहाँ पे हम गैस की फ्लेम लो रखेंगे और पूरा मोहनथाल हमें लो फ्लेम पे ही बनाना है। तो थोड़ा सा घी गर्म हो जाए, उसके बाद हमारा बेसन इसमें हम डाल देंगे और उसको अच्छी तरह से हम रोस्ट करेंगे। तो बस हमें इस बेसन को सात से आठ मिनट तक भुनना है। ये सात से आठ मिनट ही लेगा भुनने में, पर यहाँ पे आपको धीमी आंच पे ही उसको भुनना है। अच्छी तरह से आप उसको भुनिए और कंटिन्यूसली उसको हिलाते रहिए, वरना ये नीचे चिपक जाएगा। आप जितना भी उसको धीमी आंच पे पकाओगे ये इतना ही बढ़िया बनता है खाने में और एकदम दानेदार बनता है। आप जैसे जैसे बेसन भुनते जाओगे तो ये थोड़ा सा लाइट होने लगेगा और ऐसा थोड़ा सा झाग वाला आपको दिखेगा। तो हमारा बेसन अच्छी तरह से भुन रहा है, ये एक साइन है इसकी। और आप यहाँ पे धीमी आंच पे ही उसको चलाते रहिए। हमें थोड़ा सा भी हाई फ्लेम इसका नहीं करना है और जैसे भुनेगा तो थोड़ा सा उसका जो स्मेल है, सुगंध है, वो आने लगेगा। तो बस थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तब तक आप इसको कंटिन्यूसली भूनते रहिए। तो बस सात आठ मिनट के बाद थोड़ा सा कलर भी इसका डार्क हो चुका है और हमारा बेसन बहुत अच्छी तरह से भी भून चुका है। तो इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा दूध लेंगे और हाथों की मदद से उसको ऐसे स्प्रिंकल करेंगे उसके ऊपर। जब आप दूध को स्प्रिंकल करोगे तो ये थोड़ा सा ऊपर आने लगेगा और आपके हाथ पे थोड़ा सा लग सकता है। तो आप एक बड़ी सी कढ़ाई में ही मोहनथाल को भुनिएगा। बस थोड़ा थोड़ा डालिए दूध, इसमें स्प्रिंकल करिए और इसे चलाते रहिए। तो बस इस टाइम पे भी हमें गैस की फ्लेम लो ही रखनी है। तो स्प्रिंकल करने के बाद ये जो झाग है वो पूरा बैठ जाएगा, तो हमें उसको और भी दो मिनट के लिए पकाना है और ये पूरा झाग बैठ जाएगा और थोड़ा सा घी भी सेपरेट होने लगेगा। बस उस टाइम पे आप गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए और ऑफ़ करने के बाद भी आप उसको दो तीन मिनट के लिए और चलाते रहिए, क्योंकि हमें उसकी कुकिंग प्रोसेस ऑफ करनी है। तो दूसरी तरफ चाशनी तैयार कर लेते हैं मोहनथाल के लिए। तो एक कप पानी लिया है और उसमें आधा कप चीनी डालूंगी और यहाँ पे गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। जब तक चीनी हमारी पिघलती नहीं है तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। और ये चाशनी हमें बिना तार वाली करनी है, तो इसको हमें बहुत पकाने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। ये।
तो चीनी अच्छी तरह से पानी में घुल चुकी है तो हमें और भी इसको पकाना है। पाँच से छः मिनट के लिए हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और ये चाशनी तार वाली नहीं है, एक या दो तार वाली नहीं है, तो ये जल्दी बन जाती है। तो उसके अंदर मैंने डाला है आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे इलायची पाउडर डाला है और आठ से नौ मैं यहाँ पे केसर के धागे भी डाल दूँगी जो अच्छा सा कलर लाएगा। तो बस हमें इसको ऐसे चलाते रहना है और छः सात मिनट के लिए उसको पकाते रहना है। चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी हो जाए हमारी, उसी स्टेज पे हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो सात से आठ मिनट के बाद हमारी चाशनी जो है एकदम परफेक्ट रेडी हो चुकी है। तो आप उंगली की मदद से इसको चेक कर सकते हो, ऐसे थोड़ी सी आपको चिपचिपी लगेगी तो बस उसी स्टेज पे आप गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए और हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है हमारे मोहनथाल के लिए। तो तो यहाँ पे जो भुना हुआ बेसन था उसमें मैंने चाशनी डाल दी है और दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हम गैस की फ्लेम एकदम धीमी रखेंगे और दोनों को एकदम चलाते जाएंगे जब तक कि ये चाशनी पूरी बेसन एब्जॉर्ब ना कर ले। और इसको हाँ दो तीन मिनट तक हमें पकाना है इसी तरह से। दो तीन मिनट के बाद क्या होगा कि घी है वो किनारे से थोड़ा सा छूटने लगेगा, तो बस हमें इसको और नहीं पकाना है। घी छूटे तब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे।
अगर आप इसी टिप्स और ट्रिक के साथ ये लाइव मोहनथाल बनाएंगे तो ये बिल्कुल हलवाई से भी अच्छा बनेगा और एकदम दानेदार आपका लाइव मोहनथाल तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि जो घी है वो किनारे से छुटने लगा है। तो बस इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और देख सकते हो कितना दानेदार हमारा ये लाइव मोहनथाल तैयार हो चुका है। तो बस हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और आप इसको एंजॉय करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, आपके फ्रेंड और फैमिली ग्रुप में भी इसको शेयर करिए। Thank you for watching.